इंसानों की बसाई इस दुनिया में जहां कुछ कम अक्ल कुत्ते गाड़ियों के पीछे भागते हैं, वहीं पे कुछ समझदार कुत्ते इन्हीं सड़कों पे बसे लोगों को अपना दोस्त बना लेते हैं। मूली के भी ऐसे ही दो दोस्त थे। बचपन में एक सड़क Hadse में मूली का एक पैर खराब हो गया था। उन्हीं लोगों ने तब उसका साथ दिया। पर दोस्ती से मिला सुख इतना बड़ा नहीं था कि उसके बेघर होने के दुख को छोटा कर पाता। खाना तो मूली को मिल जाता था, पर उसके हर दिन का मिशन होता था सिर्फ सर छुपाने के लिए 2 स्क्वायर फुट जगह ढूंढना। पड़ोस के अंकल आंटियों का मिशन होता था कि वो 2 स्क्वायर फुट जगह मूली से छीन ले। अब शादी, नौकरी, बच्चों से मिली फ्रस्ट्रेशन कहीं तो निकालनी ही है। एक रात मूली न जाने ओवर कॉन्फिडेंस में या मजबूरी में किसी गलत जगह सो गई। उसकी नींद एक गाड़ी वाले ने उस पर गाड़ी चढ़ा के खोली। जब मूली के दोस्त उसको यहाँ पे लेके आए तो वो चल नहीं पा रही थी। लग रहा था कि जैसे उसकी रीढ़ की हड्डी टूट गई है। अब क्या वो दोबारा चल पाएगी, ये तो पालमपुर अस्पताल में एक्सरे के बाद ही पता लगना था। उसके पीछे के दोनों पैर टूट गए थे, पर खून की कुछ कमी के कारण उसकी एक ही पैर की सर्जरी मुमकिन थी। हमने उसके बचपन के गलत जुड़े पैर को और उस पैर को जिसकी सर्जरी नहीं हो पाई थी सपोर्ट देने के लिए प्रेशर बैंडेजिंग करनी शुरू कर दी। वो इतने दर्द में थी कि हाथ लगाते ही चिल्लाना शुरू कर देती थी। बाथरूम करके उससे पीछे हट पाने की भी उसमें हिम्मत नहीं थी। पर राधा ने भी ठान लिया था कि इसकी इस स्थिति को वो इसकी नियति नहीं बनने देगी। राधा रोज उसकी मसाज करती और उसको सहारा देके चलाती। राधा का सहारा पाके मूली ने भी जोर लगाया और घिसट घिसट के चलने वाली मूली देखते देखते अब खरगोश की तरह उछल उछल के चलने लगी। मूली के ठीक हो जाने पे हमने उसके दोस्तों को फोन किया, पर पता चला कि एक तो नौकरी बदल के वहां से चले गए हैं और दूसरे का फोन लग नहीं रहा था। कुछ दिन इंतजार करने के बाद हम मूली को उसी जगह लेके गए जहां से वो आई थी, पर वहां पहुंचने के बाद भी उसके दूसरे दोस्त का कोई अता पता लगा नहीं। मूली को अकेले इस काली सड़क पे छोड़ के जाना ऐसा लग रहा था कि हम उसको निराशा की गोद में सौंप के जा रहे हैं। जब भी हम किसी जानवर को ठीक करके रिलीज करते हैं ना, तो एक अभिनय सा होता है कि भाई ये सड़क से आया है, इसे सड़क पे जीना आता है। पर मन में एक भय होता है कि ये वही सड़क है जहां पे ये मरते मरते बचा था। मूली के केस में इस भय ने अभिनय को पराजित कर दिया और मूली आज हमारे घर में एडजस्ट हो रही है। उसको देखो तो मानो वो यही कह रही होती है कि thank you यार, तुमने मेरे साथ अच्छा किया ना, तुम्हारे साथ भी अच्छा ही होगा।